Stopover का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Stopover का अर्थ होता है ठहराव, रोकथाम, पारगमन टिकट, रास्ते का ठहराव या मध्यवर्ती स्थानक, यानी कि किसी यात्रा पर या कहीं जाते हुए बीच में कहीं रुकने की जो जगह होती है या जहाँ पर रुका जाता है तो उसको भी Stopover कहते हैं, जिसे हिंदी में आप मध्यवर्ती स्थानक कह सकते हैं, यानी कि जो बीच में रुकने का जो स्थान होता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि रविवार की उड़ानें पेरिस में रुकेंगी तो आप कहेंगे the Sunday flights will make a stopover in Paris. The Sunday flights will make a stopover in Paris. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमने प्रत्येक Stopover पर अपने टिकट चेक किए थे तो आप कहेंगे we had our tickets checked at each stopover. We had our tickets checked at each stopover. या अगर आप ये कहना चाहें कि ऑस्ट्रेलिया के हमारे टिकटों में सिंगापुर में दो रातों का ठहराव शामिल है तो आप कहेंगे our tickets to Australia include a stopover for two nights in Singapore. Our tickets in Australia include a stopover for two nights in Singapore.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।